नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चले तो उसके अंदर Jasch industry limited quarter Jasch industry limited का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया तो उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो जैस इंडस्ट्री लिमिटेड का बेसिकली काम क्या वो थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। काम क्या उस कुछ नहीं करती कंपनी, बेसिकली ये फैब्रिक और लेदर मैन्युफैक्चर के अंदर है। लाइक ये देख सकते हैं जैस के मैं वेबसाइट पर हूँ, जैस का कैसा काम है ये देखिए, जो ऑटोमोटिव के अंदर जो ये सीट्स कवर जो बनता है फैब्रिक और लेदर्स के, तो उसका मैन्युफैक्चर सोफा सेट के लिए और फुटवेयर के लिए लेदरिंग मैन्युफैक्चर और टेक्निक स्पोर्ट्स में जो लेदर यूज़ होता है उस तरह की कंपनी काम करती है। और कंपनी एक और उसमें है इंडस्ट्रियल के अंदर ये paper paper textile cutting grouting plastic इस तरह के पेपर बिल्डिंग प्रोडक्ट्स इस तरह के उसमें भी कंपनी काम करती है, इस तरह की मशीनें प्रोडक्ट प्रोवाइड करती है कंपनी। तो कंपनी का ये सारा प्लास्टिक पेपर बॉन्डिंग इस तरह की कंपनी का ये भी काम है। तो कंपनी का मोटा मोटा आपको काम थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको समझ आए। बाकी जिन लोगों के पास इसके शेयर होंगे वो डेफिनेटली आप देखिए मंडे के दिन इसमें जो तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया बहुत आउट परफॉर्मिंग आया। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आज ही आया, आज बाईस जनवरी और रात के अभी नौ बज रहे हैं। तो ये देखिए इसका रिजल्ट अभी अभी निकल, अभी आउटकम निकल के आया, यानी कि शाम को पाँच बजे के पास पूरा अपडेट हुआ था। देखिए इसकी अर्निंग्स लैक्स के अंदर है, तो इसका मार्केट अब टोटल इसका लैक्स के अंदर अर्निंग है। तो इसके देखिए टोटल अर्निंग हुई है छः हज़ार तीन सौ इक्यावन लाख के इस क्वार्टर में। लास्ट क्वार्टर में था पाँच हज़ार दो सौ पचासी लाख की और लास्ट ईयर थी चार हज़ार चार सौ उनचास लाख की। तो ये रही है दो हज़ार मोटा मोटा दो हज़ार लैक्स का प्रॉफिट में दो हज़ार लैक्स का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखेंगे तो मोटा मोटा आपको बारह सौ के आसपास प्रॉफिट देखने को मिला है लैक्स के अंदर। तो ये मोटा मोटा अर्निंग्स तो बहुत अच्छी देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर बाई भी और ईयर ईयर बाई भी। अब चलते हैं इसके अंदर टोटल एक्सपेंस की बात करें तो इस क्वार्टर में एक्सपेंस हुआ पाँच हज़ार चार सौ सत्तावन लाख का, लास्ट क्वार्टर में चार हज़ार सात सौ उनचास लाख का था, लास्ट ईयर तीन हज़ार तीन सौ अट्ठासी लाख का था। तो ये क्वार्टर क्वार्टर एक्सपेंस में बढ़त देखने को मिली है। अब ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे, इस क्वार्टर में ऑपरेशन प्रॉफिट आया आठ सौ चौरानवे लाख का, लास्ट क्वार्टर में था पाँच सौ पैंतीस लाख का और लास्ट ईयर था पाँच सौ उनसठ लाख का। तो ये रही हुआ क्वार्टर क्वार्टर वाइज प्रॉफिट अच्छा खासा देखने को मिला हमें, तीन सौ लैक्स का मोटा मोटा प्रॉफिट देखने को समझ आ रहा है। यहाँ से देखिए मोटा मोटा सात सौ मान लीजिए पाँच सौ, तो फिर भी देखिए आपको मोटा मोटा आपको तीन सौ के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिला। लास्ट क्वार्टर भी लास्ट ईयर पाँच सौ उनसठ था, वो बढ़ के हुआ चार सौ आठ सौ चौरानवे और लास्ट क्वार्टर पाँच सौ पैंतीस था, वो बढ़ के हुआ आठ सौ चौरानवे। ये भी बहुत अच्छा ग्रोथ ग्रोथ देखने को मिल रही है हमें। अब चलते हैं इसके नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में नेट प्रॉफिट आया तीन सौ छः सौ चौंसठ लाख का और लास्ट क्वार्टर में प्रॉफिट था पाँच सौ चार सौ पैंतालीस लाख का।
415 लाख का सॉरी, और लास्ट ईयर था तीन सौ चौरानवे। तो ईयर ईयर वाई भी फिफ्टी परसेंट ग्रोथ देखने को मिली है, क्वार्टर क्वार्टर बाई भी forty percent growth, sixty percent growth देखने को मिली हमें नेट प्रॉफिट के अंदर। अब चलेंगे अर्निंग पर शेयर के बारे में, तो इस क्वार्टर में अर्निंग पर शेयर आया five point eighty six, last quarter में था थ्री पॉइंट एट सिक्सटी सेवन और लास्ट ईयर था थ्री पॉइंट फोर्टी एट। तो देखिए क्वार्टर क्वार्टर वाई भी अर्निंग देखेंगे तो थ्री थ्री फोर्टी एट से बढ़ के फाइव फाइव एट्टी सिक्स हुई है और थ्री सिक्सटी सेवन से बढ़ के फाइव एटी सिक्स। तो year year wise quarter quarter wise भी देखें तो रिजल्ट काफ़ी अल्टीमेट देखने को मिला, जिस तरह से प्रॉफिट देखने को मिला डबल टिबल यानी फिफ्टी और सिक्सटी परसेंट ग्रोथ देखने को मिली और सेल्स के अंदर जिस तरह से इजाफा देखने को मिल रहा है। तो मॉरल द स्टोरी है कि इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है बहुत अल्टीमेट देखने को मिल रहा है हमारे को। तो रिजल्ट तो काफ़ी अल्टीमेट देखने को मिल रहा है, बाकी सब चीज़ें सब कुछ सही है। देखिए कंपनी के ऊपर लाइबिलिटी सब बारह हज़ार हो गई है, लास्ट क्वार्टर लाइबिलिटीज दस हज़ार थी और लास्ट ईयर नौ हज़ार थी, लाइबिलिटीज में बढ़ देखने को मिली है। सेगमेंट रेवेन्यू बढ़ के मिल मिल के आए इस बार को क्वार्टर में, ठीक है ना। सेगमेंट लाइबिलिटी भी थोड़ी बहुत बढ़ी है, बाकी कंपनी ने किसी तरह की कोई डिविडेंड डील नहीं दी है। तो ये इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है। अब रिजल्ट का इंपैक्ट कैसे देखने को मिला, अब थोड़ा सा मार्केट के साथ समझते हैं इसका क्या है। तो देखिए इसका मार्केट कैप है 160 करोड़ रुपए का, ओनली आपको Bse पर रजिस्टर्ड मिला है जैस इंडस्ट्री लिमिटेड। तो इसका स्टॉक पी चला 8.54% का, स्टॉक आरओसी चल रहा 24.2% का और बुक वैल्यू इसके है सड़सठ पॉइंट सात सात पैसे की और रिटर्न ऑफ इक्विटी सत्रह पॉइंट नौ परसेंट का। डिविडेंड कंपनी नहीं देती है, फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की है। अब देखिए कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा खत्म हो चुकी है, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट दे, कंपनी अपनी कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ मेंटेन रखी है ट्वेंटी टू परसेंट के हिसाब से। अब इसके अंदर और क्या देखें, शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे इसकी, तो इस क्वार्टर में शेयर होल्डिंग पैटर्न सेम ही है। लास्ट क्वार्टर में 57.64 प्रमोटर की थी और इस क्वार्टर में भी सेम है, पब्लिक की भी सेम है। तो अब इसके चलते इसके चार्ट के अंदर कैसा इंडिकेशन देखने को मिल रहा है हमारे को, तो देखिए चार्ट पे एक अलग ही नैरेटिव में शेयर चल रहा था और अच्छे मूवमेंट के साथ चला, तो शेयर यहाँ से अपने 52 हाई डेफिनेट होता था। देखिए यहाँ पे करेक्टिव लेवल पे था, देखिए जितनी गिरावट होती थी हो चुकी थी। बाकी इस कैंडल को नहीं तो जो इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बनी है लास्ट तीन दिन पहले ट्रेडिंग सेशन में, तो इस कैंडल को अभी भी ब्रेक नहीं करा था, यहाँ से तेजी दिखाएगा। वैसे भी आप एक सौ उनतीस के स्टॉप लॉस से भी होल्ड कर सकते हैं। बाकी मुझे लगता है इसमें पहला टारगेट आएगा एक सौ साठ का, दूसरा टारगेट एक सौ पचहत्तर का, तो अपना फिफ्टी टू हाई डेफिनेटली तोड़ेगा, क्योंकि यहाँ से जो रिजल्ट है रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा। एक हफ्ते के अंदर एक सौ पचहत्तर तक के लेवल आपको दिखा देगा, क्योंकि यहाँ से तेजी की इंडिकेशन और एमएसीडी पे अच्छा खासा सपोर्ट लगा हुआ अभी भी अप ट्रेंडिंग की तरफ है, कोई डाउनफॉल नहीं है। और शेयर हमारा टू हंड्रेड डेढ़ सौ डेज और वन फिफ्टी हंड्रेड डेज के एम ए के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है और अभी भी शेयर में अप ट्रेंडिंग और डाउनफॉल नहीं है, क्योंकि देख गिरना था वो इस कैंडल को सपोर्ट अभी भी इस कैंडल के नीचे नहीं गया है, तो ये तेजी के इंडिकेशन है और पूरा सपोर्ट लेके चल रहा है। तो यहाँ से पहला टारगेट एक सौ साठ का, दूसरा टारगेट एक सौ पचहत्तर तक का लेवल आपको इजीली तरीके से दिख जाएगा। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.